मैं शालू and welcome back to my channel उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे हूंगे ठीकी हूंगे so friends आज है हल्दी वाला दिन यानि की हल्दी और ये बरुवा के दिन ही हुई थी मुझे लगता है ऐसा कि ये उसी दिन हुई थी या फिर शादी के एक दो दिन पहले उसी दिन हुआ था शायद तो क्या हुआना कि वीडियो काफी पुराना है आप सभी को पता ही है तो मुझे देट तो याद नहीं है किस दिन क्या हुआ था और मुझे ये पता है कि जब जेट जी को हल्दी लग रही थी ना तो मैं जो है मैं इनको हल्दी तो लगा नहीं सकती हूँ आप सभी को पता है तो मेरे हाथ में महंदी लगी हुई थी तो मुझे इस से पता है कि बरुवा व कोने जा रहा है दीक का लूक आप सभी देख सकते हो और सभी बहुत ही जादा enjoy किये हैं हर एक function जो है घरवालों ने मिलकर खुब अच्छे से enjoy किया है हल्दी का function जो मैंने बताया था हल्दी चुम्बन की रस्म जो होती है वही वाली होती है जो मैंने आप सभी को वीडियो मे दिखाया था जो पंडी जी कर्वाते हैं पहले गाओं में सिर्फ वही किया जाता था आज जी जो है हल्दी फंक्शन संगीत फंक्शन महेंदी फंक्शन हो गया है बट पहले जो सिर्फ वही होता था बट क्या हुआँ ना कि अब इस स्टाइल में अगर नहीं करो तो अच्छा भी तो नहीं लगता है ना मतलब इंजॉयमेंट नहीं आती है यार तो इसलिए जो है और जब शहर शहर से जो है परिवार वाले आये हुए यानि कि सब एक साथ तो रहने सकते हैं ना कोई बरेली रहता है यानि कि मेरे बड़े वाल तो सब जब आये हुए तो सब की साथ फिर एक इंजॉयमेंट एक मेमरी बननी चाहिए ना स्पेशल मेमरी तो बस इसलिए तो दी जो है हल्दी का ट्रे लेकर स्टार्ट दी कर रही है विकॉज क्या वहना कि जो पंडिजी कर वाते हैं उसमें सिर्फ कुवारी कन जिकाएं जो होती है कुवारी कन्याएं वही हल्दी जो है चूम सकती है लगा सकती है और दी को उसमें से आउट कर दिया गया था और अभी जो है दी जो है कह रही है कि मैं बड़ी हूँ तो सब से पहले मैं तो उस टाइम तो इनको बुआ ने मना कर दिया था कि नहीं नहीं तुम सरी कि इसके बारी बारी जो है घर-के सभी जितनी भी लड़किया हैं का नंबर लगेगा उसके बाद जो है लिडीज का नंबर लगने माला है तो लडती नाइब नणन्द था बहुत सारी नंदे हैं और यह हैं किरती दी तो चलिए मैं अब अपनी वॉइस को यहीं पर म्यूट कर देती हूं और आप सभी वीडियो को इंजॉय करना मत भूलेगा और हाँ आप सभी से मेरी एकी रिक्वेस्ट है प्लीज यार लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें आ कर दोलिए सब्सक्राइब जरूर को अपना है जरूर कि से अथा, बहुत से प्वेचर को अभूले अच시ों चारी को को जरूणीर सकताता गहांे प्लीजा हैं हैं और सतन fries 2 चासे हैं आपकार करें आपकारें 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 पियृक्सा याइका बहान जर झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ है कर दो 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 कर दो. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो का तो प्रेंट हैं सो फ्रेंट्स हल्दी लगाने के लिए सबसे पहले लड़कियों को जो है मतलब कहा गया जितनी भी लड़कियां थी आप सभी ने देखा ही खुशी दी से लेकर निरूपमा दी और जूही दी और कीरती दी सभी बहुत चारे नंदे हैं मेरी प्रिया दीब दी के अलावा भी आप सभी अभी तक यही जानते होगे in fact मैंने अपने वीडियो में काफी बार सिर्फ दी का ही नाम लिए बाकी और किसी का नहीं तो आप सभी क्या करूं यार आप सभी के बार में एक बार पूछे थे तो खुशी दी का मैने आप सभी को बताया था तो ऐसा नहीं है इन दो तो आभी जो है भावी का नंबर आ गया है और यह मेरी जेठानी है और हां मुझे किसी ने कॉमेंट किया था कि आप जो है वो आपकी देवरान जेठानी और जेड़ जी नहीं लगते हैं आप दोनों यह उनसे बड़े लगते हैं तो जी हां ऐसा मतलब शरीर के वेट से कम है घर की बाकी लेडिस में सबसे ज़्यादा पतली हैं यह और मैं देवरानी ही हूँ अइसा नहीं है मैं जेठानी हूँ और जिनको लग रही है ना यह मेरे हस्बिन से बहुत जादा बड़े नहीं हैं सिर्फ मन्थली एक दो मन्थली मुझे इतना तो पता नहीं बस इत सब्सक्राइब तर आपको सब्सक्राइब तो अगर दी पुराने व्लॉग को यह लगता है कि उस स्टार्ट कर रहे थी तब आपको देखने को मिला होगा कि वह अलाहबाद जाती थी तो यह दोनों साथ में पढ़ते थे यहां अलाहबाद में तो यह रहा आप सभी के कॉमेंट का रिपलाई भी कर दिया इसी में और यह है मेरी सबसे छोटी वाली चाची ममता चाची और ममी को तो आप सभी ने देखा ही तो ऐसे करके बाकी भी लेडियूस का नंबर आ जाएगा और मैं हल्दी नहीं लगा सकती हूं तो इसलिए मैं नहीं हूं बार करती नहीं लगा सकती तो मैं इस वीडियो में भी नहीं हूं और कुछ लेडिज जो है वो येलो कलर जो है थीम फॉलो नहीं की हूई थी मन्जू बुआ तो मतलब और लेडि आप देखोगे न तो सुबह से उन्होंने यही साड़ी पहने उनको पता था कि आज हल्दी होने वाला है तो मैं आज यही साड़ी पहन के रखने वाली हूं तो बुआ तो काफी समार्ट निकली बट सीमा बुआ ने ग्रीन वाली यहीं कि यानि की थीम को फॉलो नहीं किया यहलो नहीं पहना उन्होंने और कलर फुल में कुछ लोग आ गए और कुछ लोग जो जट से रेडी हो सकते थे क्या है ना कि ठंड में आर कपड़ा बदलने में बहुत ज़ादा मतलब कपड़े चेंज करने में ना नानी मायाद जाती हैं मुझे अगर एक बार शजीर पे कपड़ा पहनों और वो कपड़ा गरम हो जाए तो फिर मुझे चेंज करने में जितनी गुस्ता लगती है ना यार मैं क्या बता हूं आप सभी को तो अच्छा ऐसा किसके किसके साथ होता है मतलब कौन-कौन ऐसा सोचता है एक बा आना जरूर कॉमेंट बॉक्स में आख सभी और हां कॉमेंट बॉक्स में आख सो भी कॉमेंट क्यों नहीं कर रहे है यार आप लोग भर दोना मेरा कॉमेंट बॉक्स सो फ्रेंट्स ये किया ना चाजी ने अच्छे से जेट जी का फेशिल गोल्ड ग्लो आया है पूरा फेस पे उनके अभी तक तो सब जो है ना सिर्फ जो है थोड़ी थोड़ी सी हल्दी ऐसे निखाने के लिए बस अभी चाजी आई तब पता लगा कि हल्दी लगी हुई है अब कल सुबह तक तो अच्छा निखार आएगा जेट जी के उपर मुझे ऐसा लगता है किस को ऐसा लगता है लेडीज और गल्स का नंबर खतम होने के बाद जो है जैन्स का नंबर आ गया है तो ये बड़े वाले जेट जी हैं यानि कि यूग व्लोगरा राध्या के हजबन मुझे वैसे पता नहीं कि जरुरत तो नहीं है बट मैं फिर भी बता दे रहे हूं मैं होना तो मेरा क्या भ भाई और ये हैं बड़े भीया और इसके बाद जो है मेरे हजबन और कौन-कौन आने वाले ये तो मुझे नहीं पता है मतलब अब जैन्स का नंबर आ गया है अब तक लेडीज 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 फस्ट हर जगा होती है ना तो बस वही था अब जो है जैन्स का नंबर आय है तो अभी जो है मेरे हजबन भी आ गये है विकाज इनकी और इनकी दोस्ती भी है यानि की स्टडी भी एक साथ की हुई है और क्लास्मेट भी है और मतलब भाई-भाई तो है तो आप सभी को व्लॉग कैसा लगा प्लीज कॉम्ट बॉक्स में जरूर बताइएगा तो अब मैं आप सभी से लेती हुँ जाजद अब मैं आप सभी को मिलती हूँ सोरी अपने नेक्स ब्लॉग में कुछ खास लेकर आप सभी के साथ इन फैक्ट नेक्स वीडियो जो होगा वो भी डांसिंग का होगा और जिसका आप सभी को बेसबरी से इंतरजार है और मुझे भी सभी के साथ शेयर करने का बेसबरी से इनतरजार है तो नेक्स ब्लॉग जरूर देखिएगा